हमास के चीफ की अ, मौत हो गई है। इसके बाद आपको क्या लगता है कि हमास और जो इसराइल का युद्ध है ये ख़त्म हो गया है या पूरी तरह से हमास ख़त्म हो गया?
देखिए नहीं, देखिए ना तो हमास पूरी तरह से खत्म हुआ है और ना ही इसराइल गाजा का युद्ध खत्म हुआ है।
जी। ओके।
इसराइल ने पहले ही कहा था, सबसे पहले उन्होंने कहा है कि हम जब तक हमारे होस्टेजेस रिलीज़ नहीं होते हैं तब तक हम हमास के साथ में किसी भी तरह का समझौता नहीं करेंगे।
हम्म हम्म। ओके।
और दूसरा स्टेटमेंट जो मैंने आपको बताया बेंजामिन नेतन्याहू का तेरह जुलाई का स्टेटमेंट, जिसमें उन्होंने कहा कि इसराइल चाहता है कि सारे के सारे हमास के नेता खत्म हो जाएं, युद्ध नहीं खत्म हो रहा है क्योंकि काफ़ी सारे नेता बचे हैं।
मतलब युद्ध तो नहीं हो रहा है ख़त्म। हाँ जी।
अब हम देखते हैं कि बचा, अब तो ये अभी हमास पूरी तरह खत्म नहीं हुई है, वीक ज़रूर हो गया क्योंकि उनका टॉप लीडर मारा गया।
बट वीक हो गया है, ये कह सकते हैं। हम्म हम्म। ओके।
उसके बाद अगर हम देखें जनवरी में उनका जो डेप्यूटी लीडर था सा, सालेह अल अरूरी, उसको मार दिया गया।
हम्म हम्म। हाँ जी। ओके।
उसके बाद जो उनका डेप्यूटी मिलिट्री चीफ था मारवान इस्सा, उसको 10 मार्च को मार दिया गया।
हम्म हम्म हम्म।
अब कहने के नाम पर कोई गिने चुने लीडर्स हैं जो बचे हैं हमास के अंदर, और उनका भी कुछ पता नहीं है। जैसे कि उनका मिलिट्री चीफ है मोहम्मद डेफ।
ओके।
अब मोहम्मद डेफ का क्या है कि अब तेरह जुलाई को भी एक खबर आई थी कि मोहम्मद डेफ मारा गया है।
हम्म हम्म। अच्छा।
उसके बाद से इस खबर के ऊपर कोई पुष्टि नहीं हो पाई है।
हम्म हम्म हम्म।
अगर इसकी पुष्टि हो जाती है कि मोहम्मद डेफ मारा गया है तो फिर तो हमास की मिलिट्री लीडरशिप में कोई टॉप लीडर बचा नहीं है।
बिल्कुल।
रही बात सिविलियन लीडर्स की, तो उसमें ले दे करके याह्या सिनवार बचे हैं जो उनके गाजा स्ट्रिप के अंदर सिविल लीडर हैं, जो कि कहीं टनल में कहीं छिपा हुआ है और जिस दिन इसराइल को मिल गया उस दिन मार देंगे वो उसको।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल।
इसके अलावा बाहर जो लीडरशिप है वो बहुत कम बची है।
हम्म हम्म।
अगर बाहर मैं हमास की लीडरशिप की बात करूं तो शायद ले दे करके एक खालिद मशाल है जो कि इसे अपना इस्माइल हानिया से पहले हमास का चीफ था, बट वो भी बिल्कुल ऑब्लिवियन में, बिल्कुल एकदम सब चीज़ों से दूर, वो एक्टिव नहीं है।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
तो अब हमास की लीडरशिप में कौन बचता है इसके ऊपर भी सवाल है, और इसराइल क्या किसी को छोड़ेगा इसके ऊपर भी सवाल है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। जो बचे कुचे लीडर्स हैं, बिल्कुल।
मुझे लगता नहीं कि इसराइल किसी को छोड़ेगा जो बचे कुछ लीडर हैं, क्योंकि जहां इतने लोग खत्म कर दिए तो इसराइल चाहेगा कि किसी भी तरह की विश बेल को छोड़ा ना जाए।
बिल्कुल।